Hello students, welcome back to another video. देखो आज वाली वीडियो में आपके साथ वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन को डिस्कस करने वाला हूँ। आपके बोर्ड एग्जाम्स में वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन एक रहता है, फोर मार्क्स कैरी करता है। तो एक ऐसा ही क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स का डाउट आ रहा है कि सर वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस क्या, किस तरह का होता है। ठीक है, तो एक ऐसा ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो आप देख लो और खुद डिसाइड कर लो कि क्या वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन सच में टफ होता है या हम स्टूडेंट्स जो हैं अपने आप के लिए चीज़ें मुश्किल कर रही हैं। ठीक है, एक ऐसा ही क्वेश्चन है टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी का, I think value based question है, क्लास अलेवंथ का है। तो ध्यान से देखना क्या आप इसको आंसर कर पाते हो या नहीं। A man arrived at Delhi railway station and wanted to go to his relative's house. ये आप पढ़ सकते हो, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। हमारा क्वेश्चन है कि एक इंसान है वो दिल्ली रेलवे स्टेशन पे पहुंचा और उसके रिलेटिव का जो घर था वो स्टेशन से 10 किलोमीटर दूर था। क्लियर है? ही हायर्ड अ टैक्सी। अब उसने वहाँ से एक टैक्सी ली। The driver followed a long path. अब ड्राइवर क्या था, उसने 10 किलोमीटर वाला रास्ता फॉलो ना करने के बजाय कौन सा वाला पाथ फॉलो कर लिया, 25 किलोमीटर वाला। To reach destination in one hour. और कितने टाइम में पहुंच गया रिलेटिव के घर पे वो, एक आवर में। और चार्ज मैन फॉर 25 किलोमीटर। और पैसे कितने का लेगा, ऑफकोर्स वो 25 किलोमीटर के पैसे लेगा, जबकि जाना कितने दूर था, 10 किलोमीटर, लेकिन घुमा के ले गया और कितने किलोमीटर, 25 किलोमीटर। ध्यान सुनना एक बात, इस क्वेश्चन में मुझे जो कमी लग रही है वो ये है कि क्या कहीं पे ये डायरेक्ट मेंशन है कि जो रिलेटिव का हाउस था और जो रेलवे स्टेशन था उनके बीच एग्जैक्ट पाथ अवेलेबल था भी या नहीं। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि अगर मान लो आपके पास ये अगर रेलवे स्टेशन है और ये रिलेटिव्स हाउस है उसका, ठीक है, ये 10 किलोमीटर डिस्टेंस है, बट क्या रोड थी यहाँ पे? रोड ना होने के बजाय क्या पता घूम के जाना पड़ेगा ड्राइवर को ऐसे ऐसे करके और फिर ऐसे करके। ऐसा भी केस पॉसिबल है जो क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन नहीं है, बट इस क्वेश्चन में हमने ये समझ के चलना है कि ड्राइवर ने जानबूझ के 10 किलोमीटर का पाथ उसके पास अवेलेबल था, उसने 10 किलोमीटर का पाथ फॉलो नहीं किया और कौन सा वाला पाथ फॉलो किया है, 25 किलोमीटर वाला अपने बेनिफिट के लिए। तो ये जो क्वेश्चन नंबर 1 है ना, पार्ट 1, बिहेवियर ऑफ ड्राइवर बताओ कैसा था। तो ये अब आप पे डिपेंड करता है आप उसके बारे में क्या सोचते हो। ठीक है, तो बिहेवियर ऑफ ड्राइवर हम कह सकते हैं कि वो क्या था, डिसऑनेस्ट था, हाँ या ना, क्लेवर था, लायर था, कुछ भी लिख सकते हो कि ड्राइवर का बिहेवियर ऐसा था, जानबूझ के उसने 10 किलोमीटर की जगह अपने बेनिफिट के लिए 25 किलोमीटर उसको ले लिया था घुमा के। यहाँ से आगे जो हमारे मेन पॉइंट है, दो क्वेश्चन हैं वो फिजिक्स से रिलेटेड हैं और आपको पता भी चल जाएगा कि वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन में वो आपके कंसेप्ट को चेक कर रहा होता है एग्जामिनर। ठीक है, पहला कहता है कि आपको एवरेज स्पीड निकालनी है, सेकंड कहता है आपको एवरेज वेलोसिटी निकालनी है। तो एवरेज स्पीड निकालने के लिए हमें जो पता है दैट इज एवरेज स्पीड के लिए हमें चाहिए total path which is actual path and divided by time taken. तो एवरेज स्पीड कितनी निकल के आ जाएगी? एवरेज स्पीड निकल के आ जाएगी हमारे पास एक्चुअल पाथ कितना चला? 25 किलोमीटर और टाइम कितना लगा? वन आवर। तो यहाँ से एवरेज स्पीड निकल जाएगी 25 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अब नेक्स्ट आपके पास थर्ड पार्ट है इसी का, कहता है एवरेज वेलोसिटी बताओ टैक्सी की क्या होगी। तो आपने स्पीड और वेलोसिटी के बीच का डिफरेंस वैसे भी पढ़ा हुआ है कि जब हम वेलोसिटी को कैलकुलेट करेंगे तो हम देखेंगे उसकी ओरिजिनल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच का जो डिस्प्लेसमेंट है, चाहे वो जितना भी घूम के क्यों ना चला जाए, जब हमसे वेलोसिटी पूछा गया होगा तो हम देखेंगे कि वो फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन के बीच में कितना डिस्टेंस था, दैट इज ओवर डिस्प्लेसमेंट. तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस था कितना, वो 10 किलोमीटर था। रेलवे स्टेशन से गिवन है क्वेश्चन में 10 किलोमीटर था। तो यहाँ पे जो आपके पास डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा और हमारे पास हो जाएगा divided by time taken. Displacement हमारा हो जाएगा 10, टाइम हो जाएगा हमारा 1, तो एवरेज वेलोसिटी यहाँ से निकल जाएगी 10 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, और आपने वैसे भी क्लास इलेवंथ में एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी के बारे में बिल्कुल बेसिक से पढ़ा होगा, तो मुझे लगता है कि आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगा होगा। तो इसी तरह से VALUE BASED QUESTIONS को फ्रेम किया जाता है, जहाँ पे स्टूडेंट की एबिलिटी को चेक किया जाता है कि उसने कितने डीपली चीज़ों को समझा है और कुछ नहीं है। ठीक है, तो चल इस वीडियो में इतना ही है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।